एक बार की बात है, एक दूर के राज्य में एक खूबसूरत सी राजकुमारी रहती थी, जिसका नाम लीला था। लीला के बालों में एक जादुई हेयर क्लिप था, जो उसे कई तरह की शक्तियां देता था। वह हेयर क्लिप उसकी सुंदरता, उसकी बुद्धि और उसकी शक्ति का प्रतीक था। एक दिन एक दुष्ट चुड़ैल ने लीला का जादुई हेयर क्लिप चुरा लिया। चुड़ैल को हेयर क्लिप की शक्तियों का पता था और वह उन शक्तियों का इस्तेमाल अपने बुरे कामों के लिए करना चाहती थी। लीला बहुत दुखी थी कि उसका जादुई हेयर क्लिप चुरा लिया गया है। वह जानती थी कि बिना हेयर क्लिप के उसकी शक्तियां कम हो जाएंगी और वह चुड़ैल को नहीं हरा सकेगी। लीला ने फैसला किया कि वह चुड़ैल से अपना हेयर क्लिप वापस लेगी। वह अपने दोस्तों की मदद से चुड़ैल के महल तक पहुंच गई। महल बहुत बड़ा और खतरनाक था, लेकिन लीला हार मानने के लिए तैयार नहीं थी। लीला ने चुड़ैल के महल में घुसकर चुड़ैल से लड़ाई की। चुड़ैल बहुत शक्तिशाली थी, लेकिन लीला अपने दोस्तों की मदद से उसे हराने में सफल रही। लीला ने अपना जादुई हेयर क्लिप वापस ले लिया और चुड़ैल को उसकी बुराई के लिए सजा मिली। पूरे राज्य में खुशियां मनाई गई और लीला को एक बहादुर और दयालु राजकुमारी के रूप में सम्मानित किया गया। लीला की कहानी हमें सिखाती है कि हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए। चाहे कितनी भी मुश्किलें हो, हमेशा एक रास्ता होता है। अगर हम अपने दिल से काम लें और अपने दोस्तों का साथ दें तो हम कुछ भी कर सकते हैं।